नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे इस YouTube channel में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मध्यकालीन भारत के दक्षिण भारत के जो दो साम्राज्य थे, विजयनगर साम्राज्य और बहमनी साम्राज्य। इन दोनों साम्राज्यों में जो विदेशी यात्री, विशेष रूप से यूरोप से जो यात्री यहाँ पर आए थे भ्रमण करने के लिए, यात्रा करने के लिए, और उन्होंने इन दोनों साम्राज्यों में जो भी कुछ देखा, यहाँ के राजाओं के बारे में, शासकों के बारे में, सुल्तानों के बारे में, शासन कैसा है, प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार की है, लोग कैसे हैं, आर्थिक स्थिति कैसी है, सामाजिक स्थिति कैसी है, सांस्कृतिक दशा कैसी है, इसके अलावा यहाँ पर उस टाइम पे जो भी स्थापत्य, वास्तुकला जो भी निर्माण हो रहे थे उनको देखा, उसके बारे में इन लोगों ने अपना जो भी यात्रा संस्मरण लिखा होगा तो उसमें काफी कुछ लिख रखा है, जिससे हमको इन दोनों साम्राज्यों के विषय में बहुत कुछ जानने समझने को मिलता है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि विजयनगर साम्राज्य और बहमनी साम्राज्य के साम्राज्य में कौन-कौन से विदेशी यात्री भारत इस समय यहाँ आए हुए थे। वैसे मैं बता दूं कि विजयनगर साम्राज्य और बहमनी साम्राज्य पर मैंने डिटेल में वीडियो बना रखा है, उसको अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं देखा है तो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक दे दूंगा। तो शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को, विजयनगर और बहमनी साम्राज्य में आने वाले विदेशी यात्री। तो देखिए, सबसे पहले हम देखते हैं निकोलो कोंटी। इस तरफ जो मैंने नाम लिखा है हुआ है, जितने भी विदेशी यात्री आए थे उनके नाम, उनके सामने वो किस देश से थे, मतलब कहां से आए हुए थे, उसके बाद किस टाइम पीरियड में वो लोग यहां आए थे और उस समय विजयनगर या बहमनी साम्राज्य में किस शासक का शासन था उसका नाम है। तो सबसे पहला निकोलो कोंटी। निकोलो कोंटी कहां का था ये? इटली का। इटली जो कि यूरोप का एक देश है इटली, तो वहां का था निकोलो कोंटी। ये आया था देवराय प्रथम के समय में 1420 से 22 ईस्वी के मध्य, मतलब कि 1420 से 1422 ईस्वी के मध्य में आया था विजयनगर साम्राज्य में देवराय प्रथम। देखिए, जो विजयनगर साम्राज्य था ना, उसमें चार वंशों ने शासन किया था। सबसे पहला संगम, दूसरा था सालू सालुव, तीसरा था तुलुव, चौथा था अरविडु। तो ये जो देवराय प्रथम था ये था संगम वंश का। तो संगम वंश के शासक देवराय प्रथम के समय में निकोलो कोंटी जो कि इटली का था, 1420 ईस्वी से 1422 ईस्वी के मध्य में विजयनगर साम्राज्य की यात्रा की थी। उसके बाद अगला है अब्दुल रज्जाक। अब्दुल रज्जाक ये कहाँ का था? ईरान। ईरान जिसको कि फारस भी कहा जाता है, पर्सिया भी कहा जाता है। तो ईरान में एक स्थान है खुरासान, याद रखेंगे, ईरान में एक स्थान है खुरासान। कहां पर है ये? ईरान में है। और उस समय खुरासान का शासक था शाहरुख। शाहरुख, अभी फिल्म अभिनेता शाहरुख खान नहीं, उस समय भी शाहरुख हुआ करते थे। तो खुरासान का शासक कौन था? शाहरुख। तो शाहरुख ने अपना राजदूत बना करके अब्दुल रज्जाक को भेजा देवराय द्वितीय के समय। देवराय द्वितीय ये जो है विजयनगर साम्राज्य का शासक था, संगम वंशीय शासक था। पहला वाला देवराय प्रथम, दूसरा वाला देवराय द्वितीय। देखिए हमारे जो राजा महाराजा हुए हैं ना, उनके जो नाम एक ही हुआ करते थे, उसमें प्रथम, द्वितीय, तृतीय ये लगा करके जो है चलाया जाता था। तो अब्दुल रजाक जो कि ईरान का था, शाहरुख जो कि खुरासान का शासक था, उसने अपना राजदूत बना करके इसको भेजा विजयनगर साम्राज्य में संगम वंश के शासक देवराय द्वितीय के पास। कब? 1442 से 1443 ईस्वी के बीच, याद रखिएगा। अगला अथा अथनासियस, अथनासियस निकेतिन, ये जो है नाम थोड़ा सा कठिन है, आप लोग इसको याद रखिएगा। निकेतिन को सिर्फ निकेतिन याद रखिएगा, चलेगा। अथनासियस निकेतिन ये कहाँ का था? रूस का था, रूस। ये जो है मोहम्मद तृतीय, मोहम्मद तृतीय ये कौन था? बहमनी वंश का शासक था। दो साम्राज्य थे, बहमनी विजयनगर, तो बहमनी साम्राज्य का शासक था मुहम्मद तृतीय। उसके शासनकाल में अथनासियस निकेतिन जो कि रूस का था, 1470 से 1474 ईस्वी के बीच यहां आया हुआ था, बहमनी साम्राज्य की यात्रा की थी। देखिए ये जो निकेतिन था ना, ये घोड़ों का सौदागर था, घोड़े बेचने यहाँ आया हुआ था निकेतिन। तो घोड़े बेचने के लिए यहाँ आया हुआ था। इसके अलावा इसको यहाँ की जो भी संस्कृति दिखी होगी, जो भी चीजें यहाँ दिखी होगी, अच्छी लगी होगी, तो उसको उसने लिख भी डाला। तो निकेतिन घोड़ों का एक सौदागर था। किसके शासनकाल में आया था? मोहम्मद तृतीय बहमनी वंश, बहमनी वंश का शासक था, तो बहमनी साम्राज्य में ये आया हुआ था। अच्छा, यहाँ मैंने जितने भी विदेशी यात्री लिखे हैं ना, उनमें से केवल और केवल निकेतिन ही है जो बहमनी साम्राज्य की यात्रा पर आया था, बाकी के सभी के सभी विजयनगर साम्राज्य में आए थे। बस इतना आप लोग याद रखिए, ये जो मोहम्मद तृतीय है ये बहमनी साम्राज्य का शासक था, बाकी सभी विजयनगर साम्राज्य के शासक थे। उसके बाद अगला हम देखते हैं एडुअर्डो बारबोसा। एडुअर्डो बारबोसा, इसमें से आप बारबोसा को याद रखिएगा, एडुअर्डो भूल जाइए, खाली बारबोसा भी याद रखेंगे चलेगा। एडुअर्डो बारबोसा कहाँ का था ये? पुर्तगाल, पुर्तगाल का था। तो ये जो है कृष्णदेव राय, कृष्णदेव राय विजयनगर साम्राज्य का शासक था। किस वंश का था? तुलुव वंश का, तुलुव याद रखेंगे, तुलुव वंश का। मैंने बताया चार वंशों ने शासन किया विजयनगर साम्राज्य में, संगम, सालुव, तुलुव और अरविडु। जो देवराय प्रथम, देवराय द्वितीय, ये दोनों जो है संगम वंश के शासक थे। तो कृष्णदेव राय विजयनगर साम्राज्य में शासन कर रहा था, जो कि तुलुव वंश का शासक था। इसके शासनकाल में 1516 से 1518 ईस्वी के बीच में एडुअर्डो बारबोसा, जो कि पुर्तगाल का था, विजयनगर साम्राज्य की यात्रा की थी। उसके बाद अगला देखते हैं डोमिंगोज पेज। डोमिंगोज पेज ये कहाँ का था? पुर्तगाल का। 1520 से 1522 ईस्वी के समय कृष्ण राय देव के समय भारत आया था, मतलब कि विजयनगर साम्राज्य की यात्रा की थी। दोनों एक ही हैं, कृष्णदेव राय, दोनों एक ही कृष्णदेव राय हैं। तो कृष्णदेव राय के समय पहले तो बारबोसा आया, उसके बाद पेज आया।
डोमिंगोज पेज। तो कृष्णदेव राय जो कि विजयनगर साम्राज्य का तुलु वंशीय शासक था, उसके शासन काल में दो विदेशी यात्री आए। कहाँ के थे दोनों? पुर्तगाल के थे। पहला एडुआर्डो बारबोसा, दूसरा डोमिंगोज पेज। देखिए अब जो है ना पुर्तगाली यात्री ही आएँगे खाली, नीचे देखिए पुर्तगाली फिर डेनमार्क। क्यों? क्योंकि चौदह में वास्को डी गामा भारत आ गए थे और उन्होंने जो है कालीकट, उस बाद गोवा हुआ, कई सारे क्षेत्रों में अधिकार कर लिया था पुर्तगालियों ने। तो उसके बाद जो है पुर्तगालियों का आना यहाँ पर लगातार चलता रहता है। अगला देखते हैं नुनीज। ये सबसे इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है नुनीज के विषय में। नुनीज ये भी पुर्तगाली था। ये किसके शासनकाल में आया था विजयनगर साम्राज्य? अच्युत देव राय। अच्युत देव राय, अच्युत देव राय ये भी जो है तुलु वंश का शासक था। अच्युत देव राय तुलु वंश का शासक था, विजयनगर साम्राज्य का शासक। इसके समय में 1535 से पंद्रह ईस्वी के मध्य नुनिज जो कि पुर्तगाल का था, भारत आया हुआ था। इसके बारे में भी कहा जाता है कि ये भी घोड़ों का सौदागर था, मतलब कि घोड़े बेचने आया हुआ था। देखिए उस टाइम पर जो है घोड़े काफी महत्वपूर्ण हुआ करते थे, क्योंकि जो घोड़े होते थे वो सेना के लिए चाहिए होते थे और जो आवागमन का साधन होता था उसमें घोड़ों का बहुत अधिक प्रयोग किया जाता था। तो नुनिज के बारे में भी कहा जाता है कि घोड़ों का व्यापारी था। याद रखेंगे नुनिज इंपॉर्टेंट है। अच्युत देव राय तुलु वंश का शासक था, उसके समय आया था नुनिज, पुर्तगाल का था। उसके बाद अगला हम देखते हैं सीजर फ्रेडरिक। सीजर फ्रेडरिक कहाँ का था? पुर्तगाल का था। कब आया था विशेष याद नहीं रखना है, सिर्फ इतना याद रखना है कि ये जो है सोलहवीं सदी में भारत आया था, सोलहवीं सदी में भारत आया था। सीजर फ्रेडरिक कहाँ का था? पुर्तगाल का था। इसके विषय में इतना याद रखिएगा कि सीजर फ्रेडरिक ने भारत के संबंध में विजयनगर साम्राज्य के संदर्भ में जो भी लिखा उसमें इसने जो है विशेष रूप से तालीकोटा के युद्ध के बाद जो भयंकर मारकाट हुई थी, वहां पर जो विध्वंस हुआ था तालीकोटा क्षेत्र में, विजयनगर साम्राज्य को लूटा गया था। देखिए तालीकोटा का युद्ध ये क्या था, 1565 में लड़ा गया था। एक तरफ तो विजयनगर साम्राज्य थे, दूसरे तरफ बहमनी साम्राज्य वाले थे। तो जो बहमनी साम्राज्य वाले हैं विजयनगर साम्राज्य को पूरी तरह से बर्बाद कर देते हैं। तो उस बर्बादी का विवरण जो है सीजर फ्रेडरिक ने किया है। तो याद रखेंगे तालीकोटा के युद्ध में जो भयंकर मारकाट हुई थी, जो बर्बरता हुई थी, उसके जो भी मतलब बाद में जो अवशेष रहे होंगे खंडहर वंडहर, तो उसके विषय में इसने जो है काफी कुछ लिख रखा है। तो सीजर फ्रेडरिक हो सकता है तालीकोटा युद्ध के समय आया हो या फिर उसके बाद आया हो। उसके बाद अगला है जॉन लिस्कोतेन। जॉन लिस्कोतेन ये कहाँ का था? डेनमार्क। देखिए, हमारे भारत में कई सारे यूरोपीय देश व्यापार करने के लिए आते हैं, जिनमें से आखिर में अंग्रेज यहाँ के शासक बन बैठते हैं। तो पुर्तगाली, डच, फ्रांसीसी, अंग्रेज ये सब आते हैं। तो ये जो डेनमार्क के लोग हैं ना, इनको डच कहा जाता था। याद रखेंगे, डेनमार्क के लोगों को क्या कहते हैं? डच। तो ये जो जॉन लिस्कोतेन है ये डेनमार्क का था, मतलब कि डच था। और जो पुर्तगाल से आए हुए हैं उनको पुर्तगाली कहेंगे। मैंने यहाँ पुर्तगाली लिख भी दिया है, तो पुर्तगाली। तो पुर्त, तो पुर्तगाल से ही सर्वाधिक आए थे विजयनगर साम्राज्य में। तो याद रखिएगा, विजयनगर और बहमनी साम्राज्य में आने वाले विदेशी यात्रियों को, इनमें मैंने टोटल आठ विदेशी यात्री लिखे हैं, जिनमें से केवल और केवल एक अथनासियस निकेतिन, ये जो है बहमनी साम्राज्य की यात्रा पर आया था, और बाकी के सभी सात वो विजयनगर साम्राज्य में आए थे। तो आज का ये वीडियो यही समाप्त होता है। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए धन्यवाद।